हाय एवरीवन, मैं हूं Bhavna. Welcome to little Rudra and mom world. आज हम बात करेंगे कि वुमेन की बॉडी के लिए calcium कितना इम्पॉर्टेंट है, क्या यूज़ है calcium का हमारी बॉडी में, प्लस vitamin डी थ्री हमारी बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी है। आपने देखा है vitamin डी की तो कमी आजकल आम तौर पे सभी को है। 80% लोगों को vitamin डी की डेफिशिएंसी होती है। क्यों? क्योंकि हमें पूरे लेवल से मतलब अच्छे तरीके से हमें सनलाइट नहीं मिलती, लोग सन में बाहर नहीं जाते हैं, तो इस वजह से ना ज़्यादातर लोगों को ना vitamin डी की ना डेफिशिएंसी तो है ही। जब vitamin डी की कमी हमारी बॉडी में होगी, vitamin डी थ्री की कमी हमारी बॉडी में होती है ना, तो calcium भी एब्जॉर्ब नहीं होता। और हमारा जो फूड है आजकल, जो खान पान है ना, खाने से ही हमें हर चीज़ मिलती है, हर सप्लीमेंट हमें खाने से ही मिलता है। और हम लोग क्या खाते हैं? हम लोग जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, हम अच्छी चीज़ें तो कम खाते हैं, लेकिन हम क्या खाएंगे जंक फूड में? बर्गर खाएंगे, चाउमीन खाएंगे, या फिर हम गोलगप्पे खाएंगे, एक्स वाई जेड सारी चीज़ें हम खाते हैं बहुत ज़्यादा लेवल पे, जिसकी वजह से हमारी बॉडी को calcium तो उस लेवल का मिलता नहीं है और धीरे धीरे हमारी जो हड्डियाँ हैं ना, हमारी बोन स्ट्रेंथ है वो कम होने लग जाती है। तो इसीलिए आज मैं ये टॉपिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि calcium का हमारी बॉडी में, एक वुमेन की बॉडी के लिए calcium क्यों ज़रूरी है। और इवन थर्टीज़ के बाद तो जो ये बोन स्ट्रेंथ है ना, इसे स्ट्रॉन्ग करने की बहुत ज़रूरत है। तभी तो आपने बहुत सारे एड्स भी देखे होंगे कि जिसमें आपको ये कहते हैं वुमेन हॉर्लिक्स पियो, ये वाली चीज़ पियो, जिससे कि आपकी बोन स्ट्रेंथ इंक्रीज़ हो। क्योंकि दूध, अंडे, दाल, हरी पत्तेदार सब्जियां, जो भी अच्छी चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों को खाने से आपकी बॉडी को calcium प्रोवाइड होगा। तो अच्छे खान पान के साथ साथ आपको ना सप्लीमेंट लेने की भी ज़रूरत होती है। आपको ये नहीं सोचना कि मैं तो बहुत अच्छा खाती हूँ तो मुझे सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं है। नहीं, आप चेक करा सकते हैं अपना calcium और vitamin डी, और उसके बाद आप टैबलेट ले सकते हैं, ताकि आपकी जो धीरे धीरे आपकी जो बॉडी है उसकी जो बोन स्ट्रेंथ है वो धीरे धीरे डिक्रीज़ होगी, कम होगी, तो वो जो स्ट्रेंथ है वो बनी रहे और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आप अच्छे से ना सर्वाइव कर सके। जो मेंस की बॉडी है उसमें जो ये जो लेवल है डिक्रीज़ होने का बोन स्ट्रेंथ का, ये कम होता है, लेकिन जो वुमेंस है उसमें पोस्ट मेनोपॉज और प्रेगनेंसी के टाइम, इवन जब बच्चा ब्रेस्ट फीड करता है उस टाइम पे भी हमारी बॉडी बहुत सारा calcium, डॉक्टर भी जब मदर ब्रेस्ट फीड कराती है ना उस टाइम पे डॉक्टर छः महीने तक कहते हैं कि आप calcium की टैबलेट लेते रहें ताकि जो हमारी बॉडी है उससे ना calcium कम ना हो। तो हमारी जो हमारी बोन्स हैं वो calcium और फास्फोरस से मिलके बनी होती है। तो आप सोच सकते हैं कि calcium का कितना इम्पोर्टेंट रोल है हमारी बॉडी के लिए। तो आपको calcium खाना बहुत ज़रूरी है। जो जो हमारी बोन्स है उसके अंदर ना बोन मैरो होता है, और बोन मैरो जो होता है वो सारी ब्लड सेल्स के फंक्शंस के लिए इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है। तो बोन मैरो को भी ये स्ट्रॉन्ग करता है। आपको ना calcium लेना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है।
अब हम बात करेंगे कि आप कैल्शियम की टैबलेट रोज़ ले रहे हैं, डेली कैल्शियम की टैबलेट लेने के बाद भी आपकी बॉडी कैल्शियम को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है। इसका रीज़न क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है आपके साथ? इसका रीज़न ये है, जब तक आपकी बॉडी में एक अच्छे लेवल का विटामिन डी थ्री नहीं होगा तो आपकी जो बॉडी है वो कैल्शियम को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। तभी तो आपने देखा होगा ज़्यादा जो ज़्यादातर जो टैबलेट होती हैं उस पर विटामिन डी थ्री भी लिखा होता है, calcium plus vitamin D three. तो इसलिए आपकी बॉडी में विटामिन डी का भी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने अभी तक अपना विटामिन डी चेक नहीं करवाया है तो प्लीज़ चेक करवा लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर लोगों में विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है और विटामिन डी की डेफिशिएंसी की वजह से कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं हो पाता और उसकी वजह से जो बोन स्ट्रेंथ है वो आपकी जो है वीक रहती है। चाहे आप कितना भी कुछ खा लें, चाहे आप अंडे खा रहे हैं, चाहे आप कुछ भी ऐसा एक्स्ट्रा खा रहे हैं जिससे आपको कैल्शियम लगता है कि बहुत ज़्यादा मिल रहा है, लेकिन अगर आपकी बॉडी में विटामिन डी नहीं है तो आपकी जो कैल्शियम जो है एब्जॉर्प्शन नहीं होगी। तो आपको दोनों चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। इस तरीके के सप्लीमेंट आपको खाने हैं कि जिसमें विटामिन डी भी हो और जिसकी वजह से आपका जो कैल्शियम है वो एब्जॉर्ब हो सके। तो ठीक है, आपको अपनी बोन स्ट्रेंथ के लिए एक वुमेन को ना डेफिनेटली कैल्शियम खाना बहुत ज़रूरी है, साथ ही साथ अपने विटामिन डी का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में इतना ही गाइज, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। मैं हूँ भावना, बाय गाइज।